नमस्कार दोस्तों, टीचर सिर्मी आपका स्वागत है आज हम डिस्कस करेंगे तिर्थंकर महाविर युनिवर्सिटी यहाँ फुल टाइम पिएसडी प्रोग्राम का नोटिफिकेशन अलेड़ आ चुका है और जैसी के आप यहाँ देख सकते हो मेंशन किया गया है कि अंडर अट्राक्टिव रिसर्च फेलोशिप स्कीम तो यहाँ जो भी आडिमेशन लेगा उनको बहुत सारे फेलोशिप मिल जाएगा तो चलते हों उसका ओफिसियल नोटिफिकेशन पे और वहाँ जाकर हम इसको डिकेल्स में डिसकस करते हैं तो यह आप देख सकते हो यह है तिर्थंकर महाविर उनिवर्सिटी का ओफिसियल वेबसाइट और आपको नोटिफिकेशन देखने के लिए आपको यहाँ देखें उपर में बहुत सारक टैब का अप्सन दिया गया है इसमें एक टैब आप यहाँ देख सकते हो मैं इसको फिर से थोड़ा सा जूंग कर लेता हूँ तो सायद अभी आपको दिख रहा होगा यहाँ देखें मेंशन किया अगया आडमिशन नोटिस आडमिशन नोटिस पर पिएसडी प्रोग्राम तिर्थंकर महाविर दिल्ली रोड मुरदाबाद में यह लोकेटेड है पिएसडी प्रोग्राम फूल तैम यहाँ सिर्फ फूल तैम प्रोग्राम के लिए यह नोटिफिकेशन है अडर अट्राटिवरी रिसर्च फेलोश्प स्चीम देन TMU invites application for the full-time PhD program under TMU research fellowship scheme to motivate devoted research from the candidates in the following disciplines और subject क्या रहेगा आपका applied science जिसमें आपका physics, chemistry, mathematics आएगा and computer application, dental science, education, engineering, CS, CE, civil, electrical medical science में आपका आजाएगा anatomy, then biochemistry, microbiology, then physiology, pharmacology then management, then paramedical science, pharmacy, fine art, physical education यह सारे के सारे subject लेकर आप यह PhD कर सकते हो और इसका साथ साथ आपको यह research fellowship भी मिल जाएगा इसके लिए eligibility क्या है? सबको पता है कम से कम means 55 marks के साथ आपका graduation होना चाहिए ठीक है यह इसका general eligibility है then यहाँ देखें mention क्या गया है? the university offers research fellowship for the 20,000 per month to the eligible and deserving research scholars and for details यह देखिए कि site का details दिया गया है आप वहाँ जाकर भी इसको details में आप देख सकते हो the candidate should not be engaged in any part-time or full-time employment of any means कहीं भी आपको as a student होना चाहिए जो कहीं भी part-time full-time में काम ना कर रहा हो और इसके साथ-साथ candidate presently university के campus में रहा कर full-time PhD करना चाहिए ठीके यह दोनो minimum criteria है बाके admission process में आप यहाँ देख सकते हो simple process है जैसकि मैंने बताया minimum criteria जिसका जो भी fulfill करेगा उनको एक entrance देना पड़ेगा जिसका नाम है TMU research aptitude test ठीक है यह university का खुद का एक research test होता है तो उसको देना पड़ेगा और जो भी student NED, GRF, SLED, GED, Teacher Fellowship, GPAT, MPHL किया है तो उनको यह test देने की जरूरत नहीं है यहाँ mention किया गया है कि candidates who have qualified UGC NED including all these things are exempted from the university RTRAT ठीक है यह simple thing है then how to apply apply करने के लिए देखे यहाँ जो link दिया गया है इसी link में जाकर आप इसको apply कर सकते हो with 2000 रुपीज आपको देना पड़ेगा आज अप्लिकेशन भी नहीं तो देखे राइट साइड में भी आपको यहाँ मिल जाएगा apply online यहाँ एक direct option आपको मिल जाएगा तो यहाँ भी आप क्लिक करके apply कर सकते हो बाकि important date में आप यहाँ देख सकते हो last date for receiving complete application form is 21st October 2020 and आपका जो RET exam होगा TRET यह आपका होगा 23 October 2020 को ठीक है तो जो भी आप interested हो आप यहाँ apply कर सकते हो बाकि इसका जो venue कहाँ होगा यह आपको email के माध्यम से बता दिया जाएगा यहाँ mention किया गया है note number 1 में बाकि mode of exam होगा यह भी आपको बता दिया जाएगा बाद में बाकि किसी भी प्रकार का query है आप देखे नीचे इसका number email ID दिया गया है आप इनको direct contact कर सकते हो बाकि यह दि research के बार में आप यह दे details में जानना चाहते हो about the research development center, research policy, then conferences, then research publications, sponsored project, patents, PhD program के बार में यह दिया आप जानना चाहते हो intake, PhD program, research scholars, syllabus, courses, FAQ, how to apply, admission notices, सारे सारे चीज़िया mention किया गया आप इसको देख सकते है मैं इसको फोड़ा सा zoom out कर लेता हूँ, तबकि यह आपको भी ठीक से दिखाई दे, तो साइध अभी आपको दिख रहा होगा, details में तो इस परकार का यह page दिखता है desktop mode में, तो left side में आपको सारे के सारे notification मिल जाएगा, और यह है इसका advertisement, ठीक है, तो इसका जो link है मैं दे दूँगा, description में, आप वहाँ जाकर इसको एक बार डाउनलोड करके देख लिजे, यह आप interested हो, तो आप यहाँ apply कर सकते हो, और यह तिलतंकर महाविर उनिवर्सिटी एक private university है, यह government university नहीं है, ठीक है मैंने भूल गया बोलने के लिए, तो यह था इसका detail notification, तो thank you, all the best.